नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel the monk backpacker पर। और आज मैं आया हुआ हूँ अपने खेत की तरफ और मेरे खेत में है अभी आलू की फसल जो आधी खोदी जा चुकी है और अभी आधी खोदी जानी बकाया है। मेरी आलू की फसल खोदी जा रही थी तभी कल अचानक पानी बरस गया, जिस कारण मुझे काम जस का तस रोकना पड़ा, जहाँ का तहाँ मैं रोक दिया। और अभी भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है मेरे आलू में, जैसे कि आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये देखो, आपको दिखाई पड़ रहा होगा कि अभी खेत में बहुत सारा आलू ऐसे ही पड़ा हुआ है। जो ये आलू दिखने में सफ़ेद था, ये पीला पड़ने लगा है, देखिए। और वो ढेर लगा दिए गए हैं आलू बीन के, उसको छट्टा और बीजा अलग कर दिया गया। बीजा मतलब होता है छोटा आलू और छट्टा होता है बड़ा आलू, जो एक साइज का होता है। और बड़ा आलू बीन के वहाँ पर ढेर लगा दिया गया है और एक वहाँ पर ढेर लगा दिया गया है। तो जिससे होगा क्या कि इस छोटे आलू को तो कोल्ड कर दिया जाएगा और वो व्यापारी को बेच दिया जाएगा। ये जो ढेर में आलू लगा हुआ है इसमें ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ होगा, क्योंकि इसको चारों तरफ से पन्नी से कवर कर दिया गया है, जिस कारण इसमें पानी जाने के कोई भी चांस नहीं है। नुकसान हुआ है इस आलू में। और ये इस आलू की वैरायटी का नाम है पुखराज आलू। देखो, आधा खेत मेरा ये खोदा जा चुका है और उस साइड अभी खोदने को बकाया है। दोस्तों, आपने देखा कि एक किसान का जीवन कैसा होता है, कितने संघर्षों से भरा हुआ होता है। किसान की फसल सही टाइम पर तैयार होने के बावजूद भी प्रकृति के मार से नहीं बच पाया। मेरे जैसे बहुत सारे किसान हैं जो चारों तरफ आपको दिखाई दे रहे हैं। किसी के आलू वो लगे हुए हैं, किसी के वो उस साइड लगे हुए हैं, किसी के उस साइड लगे हुए हैं। सारे जितने भी किसान थे सारे के सारे इस प्रकृति के कहर से परेशान हैं। और अभी दो दिन से बारिश हो रही है, तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। अगर दो दिन और ऐसे इसी तरह से बारिश चली तो ये इस आलू में सड़न पड़ने की संभावना ज़्यादा है। सड़न क्योंकि इसमें पानी भर जाएगा, ये जो आपको दिखाई पड़ रहे हैं इनमें पानी भर जाएगा, जिस कारण जो इसके अंदर जो आलू है वो सड़ने लगेगा। तो ये समस्या बन जाएगी किसान के लिए। देखिए, इतना सारा आलू अभी भी बकाया है। हालांकि ये छोटा बीज वाला है जिसको कोल्ड कर दिया जाएगा, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है कि ये वहाँ पर सरवाइव कर पाएगा, क्योंकि पानी में भीगने के बाद ये सड़ने जल्दी लगता है, लेकिन हो जाएगा। ये देखो, और वो देखो दूर पैकेट दिखाई पड़ रहे हैं, वो किसी दूसरे किसान के लगे हुए हैं। वो देखो, वो सामने उस खेत में भी आलू के पैकेट लगे हुए हैं। वो देखो, वो पॉलीथीन में किसी दूसरे के। वो देखो, एक दो तीन चार, एक वो दूर उधर पांच, इस तरह बहुत सारे किसान इस बारिश से प्रभावित हुए हैं। बारिश किसान के लिए अच्छी होती है जब उसकी फसल टाइम पर ना हो। जब उसकी फसल टाइम पर पक गई और बारिश हो जाए तो कितना कष्ट सहना पड़ता है किसान के लिए। और इस समय आलू की पैदावार अच्छी भी है और इसका रेट भी अच्छा चल रहा है, तो इसलिए ज़्यादा दुख हो रहा है कि हमारी फसल समय पर तैयार होते हुए भी हमको नुकसान उठाना पड़ रहा है। ऐसा ही होता है किसान का जीवन। हमारे यहाँ आलू की पैदावार सबसे ज़्यादा है क्योंकि ये हमारा एरिया ही आलू के लिए प्रसिद्ध है यूपी में। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा ये मकसद रहा है कि आप लोगों को दिखाना चाहिए कि किसान का जीवन किन किन समस्याओं से हो के गुजरता है। वहीं अगर इसका रेट कम होता, इसका भाव कम होता तो चल जाता, लेकिन प्रकृति का कहर किसान नहीं झेल पाता है क्योंकि उसकी फसल तैयार होने के बावजूद भी ये हालत है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।